नॉर्मली लोग चाहते हैं कि वो किसी donation, NGO या फिर चैरिटी के लिए एक ऐसी website डिजाइन करें जहां से वो उनके कॉज को डिस्प्ले कर सके और donation एक्सेप्ट कर सके। एग्जाम्पल के लिए आज हम जो website डिजाइन बनाने वाले हैं उसमें कुछ ऐसा फीचर्स होंगे जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ये हमारी होम website है, यहाँ पर कुछ मेन्यूज हैं, यहाँ पर उसके मैसेजेस डिस्प्लेड हैं, किस कॉज के लिए आप donation एक्सेप्ट करना चाहते हो वो कॉजेज आप मेंशन कर सकते हो। सिमिलरली यहाँ पर आकर के आपको एक ऐसा फॉर्म दिखाई देगा जहां पर बताया जाएगा कि इस donation का गोल क्या है, कितने लोग डोनेट कर चुके हैं, कितना पैसा अभी तक रेज हो चुका है। सिमिलरली बंदा जैसे नेक्स्ट आएगा यहाँ पर आकर के वो नंबर ऑफ पेमेंट जितना भी उसको करना है वो अमाउंट सेलेक्ट कर पाएगा। इवन इसमें से कोई लिस्टेड अमाउंट नहीं है तो वो यहाँ पे आकर के कस्टम अमाउंट एंटर कर पाएगा। कंटिन्यू जाने के बाद में वो बंदा डिटेल देने के बाद में फाइनल पेमेंट कर पाएगा। सिमिलरली यहाँ पर आप उस पेज पर डिस्प्ले करवा सकते हैं कि आप एग्जैक्टली donation क्यों एक्सेप्ट कर रहे हैं, कौन-कौन हुए हैं लोग आपकी टीम के अंदर, आपका मिशन क्या है, आपका गोल क्या है, आप आपकी वीडियो क्लिप को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर एड्रेस, फोन नंबर, जो भी बेसिक कॉन्टैक्ट की डिटेल और सिमिलरली फूटर में कुछ ऑप्शंस भी। यही नहीं, अगर आप एक नहीं मल्टीपल ऐसे donation के कैंपेन्स चला रहे हैं तो आप यहाँ पर एक अलग से पेज क्रिएट कर सकते हैं। इस पेज पे आपके जितने भी कैंपेन्स ऑन गोइंग है या फिर रनिंग कैंपेन्स हैं उन कैंपेन्स को आप यहाँ पर डिस्प्ले करवा सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए आपको यहाँ पर दिख रहा है कि वाटर क्लीन के लिए हम एक कैंपेन बना रहे हैं, सिमिलरली किसी एनिमल्स के प्रोटेक्शन के लिए कैंपेन चला रहे हैं, तो वो सारे कैंपेन भी आप इन पेजेस पे डिस्प्ले कर सकते हैं। तो इस वीडियो के एंड तक आपको कंप्लीटली समझ में आ जाएगा कि कैसे आप ऐसी चैरिटी और NGO टाइप की website को डिजाइन कर सकते हैं, वो भी मिनिमम से मिनिमम एफर्ट्स लगा के, और आप इजीली सिर्फ और सिर्फ इसी साइट को डिजाइन करके फ्रीलांसिंग भी कर सकते हैं। सो गाइस, मेरा नाम है कीर्तिश व्यास। अगर आपको वेब डेवलपमेंट में इंटरेस्ट है, मेक श्योर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ऐसे बहुत सारे detail video step by step आने वाले हैं। सिमिलरली मैं कुछ टाइम स्टैम्प दे दूंगा, अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक के बारे में आपको ऑलरेडी आइडिया है तो आप उसको स्किप करके नेक्स्ट वाले पॉइंट पे भी जंप कर सकते हैं। सो विदाउट एनी फर्दर डिले चलिए शुरुआत करते हैं। एग्जैक्टली सेशन के अंदर हम इन नाइन टॉपिक्स पे जाएंगे। सबसे पहले आपको एक website का ओवरव्यू मैं ऑलरेडी दे चुका हूं, you got to know कि एग्जैक्टली हम कैसी website डिजाइन करने वाले हैं। Next one is a hosting setup. Reason क्या है कि ये जितनी भी वेबसाइट्स डिजाइन की जा रही है वो WordPress के अंदर डिजाइन की जा रही है, और WordPress की दो मिनिमम रिक्वायरमेंट है। पहला, आपका ये जो कंटेंट है वो कहीं ना कहीं इंटरनेट पर लाइव होना चाहिए, जिसके लिए आपको चाहिए होस्टिंग। और दूसरा, आप जो भी website बना रहे हैं उसके लिए एक डोमेन नेम चाहिए, that means कि आपकी website का एड्रेस। तो जो भी बिगिनर है जिन्होंने कभी WordPress में website नहीं बनाई तो उनको ये दो चीजों की रिक्वायरमेंट है, और उसके लिए मेरी एक रिकमेंडेड प्लेस है, that's called a Hostinger. आप डायरेक्टली इस प्लेटफॉर्म पे आ सकते हैं यूजिंग अ लिंक जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। सिंपली उसको क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। होस्टिंग में जाने के बाद आप नॉर्मल शेयर होस्टिंग के साथ शुरुआत कीजिए, ये चीपेस्ट होस्टिंग आपको मिलेगी। इसके बाद आप यहां पर आकर के प्रीमियम वेब होस्टिंग के प्लान के साथ जा सकते हैं। रीजन is, इसमें आप एक से ज्यादा वेबसाइट्स बना सकते हैं, तो फ्यूचर में आपके ज्यादा क्लाइंट्स होते हैं, अगर वो आपको बोलते हैं कि आप उनकी website को होस्ट करो तो आपको बार बार होस्टिंग परचेस करने की जरूरत नहीं है।
और इसी प्लान के अंदर आपको एक फ्री का डोमेन नेम मिल जाएगा, तो आपका डोमेन का पैसा भी बच जाएगा। सिंपली हम यहाँ पे चूज प्लान पे जाएंगे एंड then जब आप चेकआउट विंडो पे आए, मेक श्योर मिनिमम 12 मंथ का प्लान आप सेलेक्ट करें, क्योंकि ये वन टाइम आपको डिस्काउंट मिलेगा, हेवीली प्राइस डिस्काउंट आपको होस्टिंग मिलेगी। और यहाँ पर आकर के अगर आपको लगे, अगर आपने मेरी लिंक को नीचे क्लिक किया हुआ है तो आप यहाँ पर आके MRVYAS के नाम से एक प्रोमो कोड यूज करेंगे तो आपको यहाँ पे एडिशनल 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। सिंपली इसको आपको परचेस करना है। मैं ऑलरेडी इसमें परचेस करता हूँ, फिर आपको स्क्रीन के अंदर बैकएंड में दिखाता हूँ कि कैसे होस्टिंग सर्वर का सेटअप किया जाता है। बट एक नोट, अगर आपने मेरी लिंक से या फिर नीचे दी हुई स्पेशल लिंक से इस पर्टिकुलर चीज को परचेस किया हुआ है तो मेक श्योर एक स्पेशल बोनस का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर जाकर आप तीन सौ डॉलर तक का बोनस क्लेम कर सकते हैं with a premium theme with license की एज वेल। तो मेक श्योर आप उसको जरूर क्लेम करें, link in the description. Now मैं डायरेक्टली जंप करता हूं बैकएंड में, क्योंकि हम करने वाले हैं सर्वर का सेटअप। तो यहां पर आप देख सकते हैं जस्ट नाउ मैंने होस्टिंग को परचेस किया। तो आप जब अपने बैकएंड को लॉगिन करेंगे या फिर होस्टिंग के अकाउंट को लॉगिन करेंगे तो आपको ऐसा कुछ दिखाई देगा, pending to setup. That means कि अभी हमें सर्वर परचेस करना होगा। आपने किसी कंपनी को पैसे दे दिए होस्टिंगर को कि भाई मुझे एक सर्वर दो, लेकिन वो सर्वर कहाँ है, कौन सी जगह है, उसके लिए आपको बेसिक दो चार स्टेप्स का क्लिक करना होगा। तो आपको सिंपली यहाँ पर सेटअप पे क्लिक करना है। यहाँ पर आ रहा है I will create a website, I will migrate a website. तो आइडियली हम नई वेबसाइट बनाने वाले हैं, तो ये ऑप्शन आपको चूज करना है। गो टू नेक्स्ट, यहां पर हम WordPress को चूज करेंगे क्योंकि हम WordPress में वेबसाइट बनाने वाले हैं। देन गो टू नेक्स्ट, और यहां पर आकर के आपको WordPress के लिए आईडी पासवर्ड देना होगा। तो ये हो जाएगा आपका ईमेल आईडी, जो एक एडमिन ईमेल आईडी रहेगा, और ये वाला हो जाएगा आपका एडमिन का पासवर्ड। दैट मीन्स कि जब भी WordPress के बैकएंड को लॉगिन करना है आप यहाँ पर इस ईमेल आईडी और पासवर्ड से कर सकते हैं। Then will go to the next, और इसके बाद अगर आपको लगे तो आप ये सब कुछ स्किप कर दें क्योंकि हम कंप्लीटली ब्लैंक वेबसाइट बनाएंगे। नाउ रिमेंबर, यहां पर आके आपको नजर आ रहा है आप यहां पर एक अलग से टेम्परेरी डोमेन ले सकते हैं, लेकिन अगर आपने प्रीमियम होस्टिंग परचेस किया है तो आपको एक फ्री का डोमेन मिलेगा, आप सर्च कर सकते हो, उसके लिए आपको पे करने की जरूरत नहीं है। मैं अभी के लिए मेरे पास एग्जिस्टिंग डोमेन उसको यूज करूंगा, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूं, I will go to next, और जैसे आप इस स्टेप को फिनिश करते हैं यहां पर ऑप्शन आएगा आपको कौन सी कंट्री का सर्वर पे साइट को होस्ट करना है। आपके साइट पे जब तक मिलियंस और बिलियंस में ट्रैफिक नहीं आता, कोई भी आप सर्वर चूज कर दे, कोई भी ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। अभी के लिए मैं इंडिया चूज करूंगा, लेकिन आपके पास यहां पर तीन ऑप्शंस लिस्टेड है। मैं नेक्स्ट करूंगा एंड नाउ इस स्टेप के बाद में हार्डली आपको दो से तीन मिनट का टाइम लेगा और हमारे लिए एक सर्वर इंडिया में अलोकेट हो जाएगा और उसके अंदर WordPress भी इंस्टॉल होकर आ जाएगा। तो लेट इट फिनिश. ओके, तो आप देख सकते हैं फाइनली कंप्लीट सेटअप हो चुका है। यहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है क्लेम डोमेन, जैसा कि मैंने कहा था फ्री का डोमेन ले सकते हैं, लेकिन इसी प्रीमियम वेब होस्टिंग के अंदर हमने ऑलरेडी हमारा एग्जिस्टिंग डोमेन मैप किया तो आपको ये ऑप्शन दिखाई देता है। आप सिंपली मैनेज पे जा सकते हैं। अगर आपकी सिंपली एक ही वेबसाइट है तो आपको कुछ ऐसा डैशबोर्ड दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पे मैनेज पे क्लिक करूंगा तो जैसे आप मैनेज पे क्लिक करते हैं आपको कुछ ऐसा डैशबोर्ड दिखाई देगा और यहां पर नजर आ रहा है admin panel for WordPress. That means कि हम WordPress को इंस्टॉल कर चुके हैं, सर्वर को सेटअप कर चुके हैं। अगर आप उसको क्लिक करते हैं तो आपको डायरेक्टली WordPress के बैकएंड में भेज दिया जाता है, जहां पर आप कंप्लीटली साइट का सेटअप कर सकते हैं। तो अभी आप देख पा रहे हैं हम हमारी website के बैकएंड में है। अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ से आप क्लिक करके देख सकते हैं हमारी साइट अभी कैसी लग रही है। तो इमेजिन अभी साइट ऐसे दिख रही है, लेकिन इसको हम इस फॉर्मेट में डिजाइन कर देंगे। Clear? So that is the step number two, which is hosting server setup, and step number three जो कि हमने कवर किया कि कैसे WordPress को भी पैरेलली इंस्टॉल कर देते हैं। नाउ द नेक्स्ट पार्ट, इसके लिए हमें चाहिए एक थीम, और फ्री की थीम हम इंस्टॉल करेंगे ताकि कोई ज़्यादा एक्सपेंसेस नहीं लगेगा। इवन दो अगर आपने ऑफर क्लेम किया तो आपको प्रीमियम थीम दी जाएगी, बट फॉर टाइम बीइंग मान लीजिए कि आपके पास ऑलरेडी होस्टिंग है तो आप ऑब्वियसली क्लेम नहीं करोगे, तो उस केस के अंदर हम फ्री थीम को यूज़ करेंगे। और उस थीम के इंस्टॉलेशन के लिए आपको अपीयरेंस में जाना है और थीम पे जाना है। जब आप यहाँ पर जाएंगे आपको ऐड न्यू थीम पे क्लिक करना है और यहाँ पर ट्राई करना है Astra. Okay, remember Astra, Astra के नाम से यहाँ पर एस्ट्रा लीस भी है, तो हमें ये करना है और इसको इंस्टॉल करना है। इसको इंस्टॉल करने के बाद में इसको सिंपली एक्टिवेट करना है। After activation let's see next step क्या आता है। तो जैसे हमने इसको इंस्टॉल और एक्टिवेट किया, अब की बार हमारी website जो कि कुछ ऐसे दिखाई दे रही थी, जो कि डमी website थी, इसको हम रिफ्रेश करेंगे, आपको नजर आएगा ये साइट का डिजाइन और पैटर्न कुछ ऐसा बन चुका है जहां पर अभी कुछ हमें डिटेल दिखाई नहीं दे रही है, बट कंप्लीटली थीम का स्ट्रक्चर चेंज हो चुका है और साइट का नजरिया देखने का कुल टोटली बदल चुका है। नाउ अभी हम क्या करेंगे, एस्ट्रा थीम के कुछ रेडीमेड टेम्पलेट्स होंगे जो आपको फ्री प्लान में भी दिखाई देंगे, हम उन्हीं को यूज करेंगे और उसके थ्रू हम कुछ ऐसे प्री इनबिल्ट टेम्पलेट को यूज करेंगे जिससे हमारी साइट के अंदर डेटा भी आ जाए, इसको फाइनली हम कस्टमाइज कर पाएंगे। इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर आपको लेफ्ट हैंड साइड में एस्ट्रा का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके डैशबोर्ड पे जाना है और यहाँ पर आएगा स्टार्टर का टेम्पलेट। इसके बाद आपको एक प्लगइन दिखाई देगा, उसको इंस्टॉल और एक्टिवेट करना है। नाउ इसके बाद आपको स्क्रीन पे राउट कर दिया जाएगा, आपको यहाँ पर क्लासिक स्टार्टर टेम्पलेट पे क्लिक करना है और अब की बारी हमें क्या दिखाएगा, उसके सारे रेडीमेड टेम्पलेट, एस्ट्रा के 250 प्लस रेडीमेड टेम्पलेट्स है, साइट रेडीमेड डिजाइन है, हमें वो टेम्पलेट यहाँ पे मिल जाएंगे। बट मेक श्योर आपको यहाँ पर आना है और ब्लॉक एडिटर की बजाय आपको एलिमेंटोर चूज करना है। एलिमेंटोर एक पेज बिल्डर है जिसकी हेल्प से आप कैसे भी पेज डिजाइन कर सकते हैं, तो आप वही थीम इंस्टॉल करें जो एलिमेंटोर के थ्रू डिजाइन है या फिर उसके साथ कॉम्पेटेबल है। ओके, अगर आप कोई दूसरा पेज बिल्डर यूज करते हैं जैसे कि ब्रेव बिल्डर, तो आप वो वाली थीम ही यूज करें, but most of the people use Elementor और हम भी एलिमेंटोर यूज करने वाले हैं। मैं एलिमेंटोर को यूज करूंगा। ऐसा आप करोगे आपको सिंपली यहाँ पे सिंक पे क्लिक करना ताकि उसी से रिलेटेड जो भी रेडीमेड टेम्पलेट्स है हमें यहाँ पे दिखाई देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शंस है, बट हम बनाने वाले एक चैरिटी की website, उसके लिए आपको कम्युनिटी पे आना है एंड देन आफ्टर आपको सिंपली चैरिटी पे क्लिक करना है। उससे क्या होगा, सिर्फ चैरिटी से रिलेटेड website के टेम्पलेट्स हमें दिखाई देंगे विच आर लाइक दिस. अब इसमें से हमें कोई भी एक टेम्पलेट पुल करना है जो भी हमारा कॉज है, जैसी हमारी रिक्वायरमेंट है। एनीवेज नो मैटर, आपको जो भी टेम्पलेट सही लगता है, टेक एन एग्जांपल, मुझे ये टेम्पलेट सही लगता है, मैं इसको क्लिक करूंगा। आप जैसे इसको क्लिक करोगे आपको नजर आएगा कि ये टेम्पलेट जब आपकी साइट पे लाइव जाएगा तो आपकी साइट कुछ ऐसे दिखाई देगी। अगर आपको ऐसा टेम्पलेट चाहिए आप इसको यूज कर सकते हैं, अदरवाइज हम पीछे जाएंगे, वापस से बैक में जाएंगे and then will choose another template. तो हम चूज करने वाला है ये वाला टेम्पलेट जो कि मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया था, विच इज एनिमल वेलफेयर. और क्योंकि हम एनवायरमेंट रिलेटेड कोई कॉज के लिए हम कोई कलेक्शन करना चाहते हैं, Donation की website बनाना चाहते हैं, तो that's the idea okay behind making this video.
आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। ना आपको नजर आएगा कि ये टेम्पलेट कैसा दिखाई देगा, विच इज़ लाइक दी जो कि आपने साइट पे ऑलरेडी देखा। तो ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, इसको हम फर्दर कस्टमाइज कर सकते हैं, कैसे मैं आपको बताऊंगा। नाउ मान लीजिए इसमें आपको लोगो, साइज और ये सब चेंज करके देखना है तो you can try from here, but हम डिफॉल्ट के साथ जाएंगे। आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है और अब की बार रिमेंबर आपको ये स्टेप आएगा नेक्स्ट। और यहाँ पर आपको नजर आ रहा है डोनेशंस। हम एनीवेज Donation की website बनाने वाले हैं, तो अगर आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो क्या होगा, Donation का एक प्लगइन होगा जो बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल हो जाएगा थीम के साथ में। ओके, अगर आप ये नहीं करते हैं तो आपको प्लगइन मैन्युअली जाके इंस्टॉल करना होगा। तो मैं आपको बताऊंगा कौन सा प्लगइन और इसी प्लगइन पे सारी website डिजाइन होने वाली है। तो अभी के लिए हम डेफिनेटली Donation की website बना रहे हैं, तो हम यहाँ पे Donation चूज करेंगे और then आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। ये डिटेल फिल करें ना करें, इट्स योर चॉइस, बट मैं डायरेक्टली आपको submit and build my website पे क्लिक करूंगा। अभी क्या करेगा, उसी थीम से रिलेटेड सारा डेटा, उसकी इमेजेस और उसी से रिलेटेड वो जो मैंडेटरी प्लगइन है वो सब कुछ इंस्टॉल करके रख देगा। हमें सिर्फ बेसिक कस्टमाइजेशन करना और हमारी साइट रेडी हो जाएगी। सो लेट्स वेट, ये हार्डली आपको एक से दो मिनट का टाइम लगाएगा। ओके, तो फाइनली आपको नजर आ रहा है हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है। दैट मीन्स कि साइट का template everything is been downloaded. That means कि हमारी साइट पे सब कुछ आ चुका है। देखना चाहे तो आप यहाँ पे क्लिक करके साइट को ओपन कर सकते हैं, अदरवाइज एग्जिस्टिंग जो विंडो उसको आप रिफ्रेश करें, आपको नजर आएगा साइट के अंदर वो सारा डेटा आ चुका है जो कि मैंने आपको दिखाया था। तो इसी को हम फर्दर कस्टमाइज करेंगे, बट ऐसा कुछ दिख रहा है। ओके, नाउ हम डायरेक्टली विजिट डैशबोर्ड पे जाएंगे, जिससे हम पहुंच जाएंगे WordPress के बैकएंड के अंदर, जहां पर एक्चुअली हम ये सारे इंस्टॉलेशन कर रहे थे। तो रिमेंबर, जैसे कि मैंने कहा, हमने थीम को इंस्टॉल किया तो एस्ट्रा दिख रहा है, Donation का जो प्लगइन चाहिए था वो भी इसने इंस्टॉल करके रख दिया है, एलिमेंटोर जिसके थ्रू हम पेजेस को अपडेट और डिजाइन करेंगे ये भी इसने इंस्टॉल करके रख दिया है। दैट मीन्स कि जो भी मैंडेटरी प्लगइन चाहिए वो ऑलरेडी इंस्टॉल है और कुछ इस तरीके से हमारी साइट यहाँ पर दिखाई दे रही है। ओके, और इसको फर्दर हम कस्टमाइज करेंगे। So let's go back and see हमने क्या कवर किया। हमने फ्री का थीम इंस्टॉल किया और जो भी मैंडेटरी प्लगइन चाहिए, एक है एलिमेंटोर, दूसरा है GiveWP जो कि Donation का प्लगइन है, ये भी बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल हो गया। बट मान लीजिए कि अगर आपने GiveWP या फिर उस Donation के चेकबॉक्स को चेक नहीं किया, मान लीजिए कि आप कोई दूसरी थीम यूज करते हैं तो आपको ये प्लगइन मैन्युअली इंस्टॉल करना होगा। और ये कैसे करेंगे आप, यहां पर आएंगे, प्लगइन में आपको ऐड न्यू पे जाना है। ओके, एंड देन आफ्टर यहां पर आपको सर्च करना है GiveWP। इसको सर्च करें तो आपको पहला प्लगइन दिखाई देगा जो one of the most popular plugin है Donation के लिए। इसके रफली वन लाख के आसपास इंस्टॉलेशन है और आप देख सकते हैं ये ऑलरेडी इंस्टॉल और एक्टिव है। तो मेक श्योर आप ये एक्टिवेट करके रखें। लेकिन अगर आप एलिमेंटोर के साथ कुछ विजिट का भी चाहते हैं तो आप डेफिनेटली इसको भी इंस्टॉल करके रखें, तो एलिमेंटोर के थ्रू आप विजिट बना पाएंगे, विच इज बिट एडवांस अगर आप जाना चाहे उसमें, तो मेक श्योर आप इसको इनेबल करके रखें, तो it looks, uh, will help you little more. Now इसी के साथ आप मेक श्योर करें एलिमेंटोर का जो प्लगइन है उसको भी आप इंस्टॉल करके रखें। अगर नहीं है तो आप यहां पर आए, एलिमेंटोर, एलिमेंटोर के दो चीज़ें हैं, एक फ्री और पेड वर्जन है। फ्री आपका बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल है और पेड की अभी आपको कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि सारा काम फ्री में हो सकता है। तो ये वाला प्लगइन आपको इंस्टॉल करना है अगर वो बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल नहीं है। तो ये हो गया मैंडेटरी प्लगइन जिसकी हेल्प से हमने मैंडेटरी चीज़ें सेट कर दी। ओके, नाउ अभी हम साइट के होम पेज को कस्टमाइज करने से पहले हम जाएँगे और बात करेंगे जो हमारा मैंडेटरी प्लगइन GiveWP है उसके अंदर बेसिक सेटिंग, क्योंकि वही है जहाँ से donation आएँगे, वही है जो प्लगइन आपको यहाँ पर दिख रहा है, ये सारा काम वही कर रहा है। ओके, तो लेट्स गो एंड सी कि उसके अंदर क्या-क्या बेसिक सेटिंग्स है। इसके लिए हम लोग GiveWP पे आएंगे, which is donation के नाम से रहेगा। आप इसको जैसे ही क्लिक करेंगे आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। तो यहाँ पर है donation के फॉर्म्स जो कि हम डिजाइन करेंगे, लेकिन अभी के लिए हम डायरेक्टली उसके सेटिंग के ऑप्शंस में आएंगे और इन सेटिंग्स को गो थ्रू करेंगे and I will tell you क्या करता है। तो सबसे पहले मान लीजिए कि किसी ने donation दिया तो उसको कैसा पेज दिखना चाहिए, तो वो पेज है ये वाला donation कंफर्मेशन पेज जो उसने ऑलरेडी डिफॉल्ट बना के रखा है। तो अगर आप पेज में जाएंगे, ऑल पेजेस पे जाएंगे तो आपको नजर आएगा इसने तीन पेजेस बनाए। Donation कंफर्म होगा तो लोगों को कैसा मैसेज दिखाई देगा, तो एग्जाम्पल के लिए जब भी donation कंफर्म होगा तो आइडियली यहाँ पर लोगों को ऐसा आएगा कि भाई आप donation कंफर्म करो तो ईमेल आईडी के थ्रू वेरीफाई कर पाएगा कोई भी। सिमिलरली अगर आपको donation सक्सेस देखना है, किसी ने पैसा पे कर दिया, इसके बाद उसको कैसे स्क्रीन दिखाई देगी, तो ऐसे कुछ स्क्रीन दिखाई देगी जहां पर ऑब्वियसली उसको डेटा आएगा कि भाई वो आपको दिखाई देगा कैसा donation सक्सेस हुआ जब हम जाएंगे पे करेंगे। तो ये सारे मैंडेटरी पेजेस यहाँ पर रेडी है। ओके, donation फेल हुआ तो क्या मैसेज आएगा, donation पा सक्सेस हुआ तो क्या मैसेज आएगा, तो डिफॉल्ट सारे पेजेस इन्होंने डिजाइन करके रखे हैं। तो मेक श्योर आप इसको चेंज ना करें। अगर आप उसको एडिट करना चाहें तो इन पेजेस को यहाँ पर आप क्लिक करके एडिट कर सकते हैं उसके अंदर की डिटेल, बट हम कुछ छेड़छाड़ी नहीं करने वाले। ओके, नाउ मेक श्योर यहाँ पर है लिगेसी donation इनेबल करके रखें। बेस कंट्री आप दे सकते हैं, मान लीजिए कि हम इंडिया के लिए आ, सारा गैदरिंग कर रहे हैं तो हमारा बेस कंट्री है इंडिया। और यहाँ पर स्टेट अगर आप देखना चाहें तो let's say I will type here something like Rajasthan और something and then save changes. तो कुछ ये बेसिक सेटिंग है। Now you can come to the currency, ताकि वैसी करेंसी स्क्रीन पर डिस्प्ले होगी तो हम लोग यहाँ पे करेंसी पे जाएंगे और यूएस डॉलर के बजाय हम आईएनआर में पैसा कलेक्ट कर रहे हैं। तो लेट्स सी यहाँ पर इंडियन रुपी जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट किया। मेक श्योर ये इनेबल हो। करेंसी कैसे दिखाई देगी, वो रुपी का साइन पहले देखना है पीछे देखना है, you can choose it from here. So और कुछ चेंज नहीं करना है, accept the currency and make sure save changes. तो ये यहाँ का सेटिंग है। Next one is access control पे आप जाएंगे और इसमें आपको कुछ भी चेंजेस करने की नहीं ज़रूरत नहीं है, एज इट इज़. और यहाँ पर सिक्वेंशियल ऑर्डरिंग, मान लीजिए कि आपने कभी कोई किसी ने ऑर्डर प्लेस किया तो उसको एक ऑर्डर आईडी जनरेट होगा, ऑर्डर नंबर वन। अभी दूसरा कोई पे कर रहा तो ऑब्वियसली ऑर्डर नंबर टू आना चाहिए, तो ऐसा सीक्वेंस में आना चाहिए। तो नेक्स्ट donation कितने नंबर से इंक्रीज होना चाहिए उसका नंबर है वो प्लस वन कर दिया तो हमेशा नए डोनर को एक नंबर मिलता रहेगा जो प्लस वन होगा from the past donor. And next one is beta feature, इसको इग्नोर करता है। तो ये बेसिक है, कुछ चेंज नहीं करना है, वो एक दो सेटिंग्स है जिससे आपका काम बन जाएगा। Now let's go to the payment gateway. ये क्रिटिकल एरिया है, राइट। आप लोगों से पेमेंट लेंगे तो आपको अलग अलग ऑप्शंस होने चाहिए। जैसे कि एग्जांपल के लिए टेस्ट donation अभी हमने इनेबल कर रखा है, तो अभी हम देखेंगे कि हम पैसा पे कर पाएंगे जस्ट फॉर टेस्टिंग पर्पस, तो अभी इनेबल किया है। लेकिन आप लोगों से ऑफलाइन पैसा लेना चाहते हैं तो आप इसको इनेबल करके रखें, तो वो ऑफलाइन आप बैंक अकाउंट नंबर और डिटेल शेयर करेंगे तो वो आइडियली उस पर पे कर देंगे, and that is how the offline payment. Similarly PayPal के थ्रू आप पेमेंट ले पाएंगे, स्ट्राइप के थ्रू ले पाएंगे पेमेंट। तो ये सारे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन यहाँ पर। और कैसे है, आपको एडॉन्स में जाना है और जो जो भी ऑप्शंस आपको नहीं दिख रहे हैं आप एडॉन्स में जाएं और जो जो भी payment gateway आपको चाहिए वो सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। जैसे कि मस्ट हैव एडॉन्स है, एडिशनल एडॉन्स पे चले जाए, आप टेक्स्ट है, करेंसी स्विचर है, दिख रहे हैं आप स्ट्राइप, ये स्ट्राइप गेटवे, इसको आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना है, वो प्लगइन में वो ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। सिमिलरली जेपियर का ऑप्शन है, आपको सारे जो जो भी प्लगइन्स चाहिए, जो भी पेमेंट इंटीग्रेशन, जैसे रेजर पे से आपको पेमेंट लेना है तो उसका भी अपना एक प्लगइन है, वो प्लगइन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पर जाना है, एक्सप्लोर करना है, वो प्लगइन को ढूंढना है कौन कौन से प्लगइन है। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैंने व्यू ऑल पे गया और यहाँ पर जाने के बाद मान लीजिए कि मुझे चाहिए रेजर पे से पेमेंट लेना है, राइट। तो मैं यहाँ पर टाइप करूँगा रेजर पे, ऐसे इसको टाइप करेंगे आपको ये दिख रहा है, राइट। तो ये प्री प्लान में अवेलेबल है, इसके लिए आपको पे करना होगा प्लगइन के लिए अगर ऐसा इंटीग्रेशन करना है। बाकी पेपल और स्ट्राइप तो आपके पास ऑप्शन है ही, ओके। तो कुछ इस तरीके से आप इन प्लगइन्स को ले सकते हैं और ये जो प्लगइन्स है वो आप डायरेक्टली यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप किसके थ्रू पेमेंट लेना चाहते हो। तो अभी के लिए मैं यही ऑप्शन यहाँ पर रखता हूँ। सिमिलरली टेस्ट मोड हमने इनेबल किया ताकि हम टेस्टिंग कर पाएंगे, जो कि हमारा गोल भी है। अभी आप देख पा रहे हैं ऑलरेडी स्ट्राइप इंस्टॉल है, पेपल इंस्टॉल है, तो वो ऑटोमेटिकली दिख रहा है। रेजर पे आप इंस्टॉल करेंगे तो वो प्लगइन आएगा, उस प्लगइन को आपको यहाँ पे ऐड करना है। तो जैसे ही आप करोगे आपको डायरेक्टली यहाँ पर स्ट्राइप का ऑप्शन भी दिखाई देगा, ओके। ऐसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ and you will see here कि यहाँ पे बाय now का ऑप्शन आपने प्लगइन लिया है, प्लगइन आपको इंस्टॉल करना है and the things will be sorted, okay. तो कुछ इस तरीके से आप अलग अलग payment gateways यहाँ पे इंटीग्रेट कर सकते हो। सिमिलरली यहाँ पे डिफॉल्ट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, तो जब भी कोई यूजर एंटर करेगा तो उसको मिस्टर मिसेस का ऑप्शन देना है, तो यस कर दो। क्या क्या देना है, मिस्टर का ऑप्शन भी हो वहाँ पे, मिसेस, ताकि यूजर चूज कर सके अपने नाम के साथ में, ओके। सिमिलरली कंपनी का फील्ड है, डिसेबल है, लास्ट नेम मैंडेटरी नहीं रखना है अपने को, अगर वो भी मैंडेटरी, क्योंकि फर्स्ट नेम मैंडेटरी है तो लास्ट नेम मैंडेटरी रखना है कि नहीं रखना है, आपने ऑप्शनल रखा है। तो अब जब फॉर्म डिजाइन करोगे तो उसके अंदर आपको इनेबल डिसेबल का ऑप्शन आएगा कि आप रखना चाहो मैंडेटरी तो करो, अदरवाइज कोई नहीं। तो ये सारे वो बेसिक ऑप्शन है, इसको मैं सेव चेंजेस पे क्लिक करता हूँ। Similarly emails which is quite common, जैसे आप donation रिसिप्ट की बात करें, जैसे ही बंदा अगर एग्जैक्टली पेमेंट करता है तो उसको एक ईमेल ट्रिगर होगा। कैसा ईमेल दिखेगा, अभी मैं सेंड टेस्ट ईमेल करता हूँ तो जो भी हमारा एडमिन आईडी होगा उस पर एक ईमेल चला जाएगा। तो I will show you कैसा दिखाई देता है, ओके। तो मैं अभी मैं जीमेल के अकाउंट में जाता हूँ, तो आइडियली जब भी मैं यहाँ पे मेरे ईमेल बॉक्स के अंदर जाके चेक करूँगा तो I will see कि मुझे एक मैसेज दिखाई देगा कि कैसा वो दिखेगा। जैसे एग्जांपल के लिए donation के रिसिप्ट है तो एक ऐसा ईमेल आएगा कि भाई यूज़र को ऐसा दिखाई देगा जब भी वो donation पे कर देंगे। तो ये जो ईमेल के प्री कॉन्फ़िगरेशन है वो भी यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। आप इसको चेंज करना चाहते हैं, इस व्हील आइकन को क्लिक करें और यहाँ पर मैसेजेस आप कस्टमाइज कर सकते हैं और ये कुछ प्री डिफाइंड फील्ड है, इसमें चेंजेस करना सकता है, कर सकते हैं। तो आपको जो मैसेज लिखना है आप वैसा कस्टमाइज करें और ऑटोमेटिकली WordPress ईमेल को ट्रिगर करेगा। लाइकवाइज जितने भी ईमेल है, यूजर जब साइन अप करेगा, रजिस्टर करेगा, donation करेगा, ईमेल के थ्रू एक्सेस करेगा, तो सबके लिए आप ईमेल को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, राइट। ये डोनर के ईमेल है। सिमिलरली आप एडमिन, आपको भी ईमेल आएंगे कि भाई किसी ने नया donation किया, तो वो कॉन्फ़िगरेशन आप यहाँ से चेंज कर पाएंगे। तो these are all that stuff, okay. Similarly GiveWP के कुछ प्रीमियम फीचर्स है, अगर आप उसको एक्सेस करना चाहते हैं, जैसे एग्जांपल के लिए रिकरिंग पेमेंट, ये इनका एक प्रीमियम फीचर है कि बंदा हर महीने पे कर सकता है, which is not comes under a free plan. तो उसके लिए आपको परचेस करना होगा and then map it here, तो आपका वो प्लान भी एक्टिवेट हो जाएगा, ओके।
Similar if you go to the advance, यहाँ पे कुछ बीट ऑप्शंस है जिसको I don't think कि आपको कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सारे वो डिफरेंट डिफरेंट एरियाज हैं जिसके थ्रू आप ये सब कुछ कर पाएंगे जो एक donation plugin के लिए होना चाहिए। ओके, सिमिलरली एक चीज़ और आपको बताऊंगा, यहाँ पे डिफॉल्ट ऑप्शन में अगर आप जाते हैं तो आपको यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन का एक पेज दिखाई दे रहा है। अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन है वो आप यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर सकते हैं जो भी आपने लिखा है, क्योंकि इसी को हम फॉर्म डिजाइनिंग करते टाइम हम इसको यूज करेंगे। तो मेक श्योर यहां पर आकर के आपको टर्म्स एंड कंडीशन को चेंज करना है। अभी के लिए मैं would you like to require that donor agree to your terms, तो यहां पर अगर आप डिसेबल करते हैं तो वो ऑप्शनल हो जाएगा फॉर्म डिजाइनिंग के टाइम पे। अगर आप इनेबल करते हैं तो मैंडेटरी हो जाएगा हर किसी को ये कंडीशन एक्सेप्ट करना। मैं आपको बताऊंगा कैसे मैंडेटरी कर सकते हैं और उसके लिए आपको क्या टेक्स्ट दिखना चाहिए। रिमेंबर अग्री टू टर्म्स ये दिखाई देगा फॉर्म पे, मैं आपको बताऊंगा कहाँ पे। तो ये वो एरिया है जहां पर आप टर्म्स और कंडीशन डिफाइन कर सकते हैं और यही डिस्प्ले होगा जब वो फॉर्म के अंदर दिखाई देगा। तो ये है basic setting GiveWP plugin का और एग्जैक्टली ये सारी सेटिंग्स आपको इंश्योर करना है कि फुली इंटैक्ट हो, क्योंकि इसी की बेसिस पे आपका donation का काम होगा। क्लियर? तो होपफुली आपको इस चीज़ का आइडिया क्लियर है। तो वी हैव गॉन थ्रू इसके बेसिक सेटिंग। नाउ पार्ट आता है मेन चीज़ की इसका फॉर्म कैसे डिजाइन करें। जो भी आपने स्क्रीन पे देखा ये कैसे बनेगा, किस तरीके से हम इस तरीके का फॉर्म डिजाइन करेंगे। तो उसके लिए let's go and create such form. Okay, उसके लिए आपको यहाँ पर आना है ऐड फॉर्म पे। जैसे आप ऐड फॉर्म पे क्लिक करेंगे, अभी हम यहाँ पे एक फॉर्म डिजाइन करेंगे और यही फॉर्म हम हर जगह पे लगा सकते हैं जहाँ पे हमें donation लेना है। तो इन्होंने तीन टेम्पलेट बनाए। पहला है क्लासिक जो कि इनका पुराना है, जो कुछ ऐसा दिखता है। दूसरा है मल्टी स्टेप जिसके अंदर अलग अलग स्टेप में आप पैसा ले पाएंगे, जो कि आपने अभी स्क्रीन पे देखा था जहाँ पे मैं कंटिन्यू कर रहा था। वैसे फर्स्ट स्टेप के अंदर आपको बता रहा है कितना अमाउंट है, सेकंड में आप कितना देना चाहते हैं, थर्ड में यूजर का डिटेल, और ये क्लासिक है। तो हम ये वाला फॉर्मेट यूज़ करेंगे which is a multi step. ऐसे मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ तो आपको नजर आएगा यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन। आप इसको प्रोसीड को क्लिक करें एंड then got it. तो यहाँ पर कुछ ऐसा दिखाई देगा, ये बिल्ड है। यहाँ पर जाकर के अगर आप देखेंगे तो आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके जो जो भी फील्ड आपको ऐड करना है आप ऐड कर पाएंगे। ओके, और ये वो एरिया है जहाँ पर हमारा फॉर्म का फाइनल लुक एंड डिजाइन दिखाई देगा। तो हम फटाफट से इसमें चेंज करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ये बेसिक डिटेल है, सपोर्ट our cause, तो चलिए यही रहने देते हैं। लेकिन मान लीजिए कि हम ये पर्टिकुलर फॉर्म जो डिज़ाइन कर रहे हैं that is support our cause, एक जनरल फॉर्म है, तो हमने इसको डिज़ाइन किया। और इसके लिए आपको राइट हैंड साइड में ऑप्शन आ रहा है हेडर। हेडर में जाएंगे तो आप इस टेक्स्ट को चेंज कर सकते हैं, help us in our cause. Okay, and यहां पर दे सकते हैं let save environment together. Okay, तो ये कोई भी मैसेज आपको डिस्प्ले करवाना है यहाँ पर आप दो लिख सकते हैं। सिमिलरली अगर यहाँ पे आप इमेज ऐड करना चाहते हो तो लेट्स सी, मैं यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करूंगा। आप चाहे तो अलग से मीडिया लाइब्रेरी को इंसर्ट कर सकते हैं। फ्री इमेजेस में जाएंगे तो पिक्साबे और अलग अलग जगह से जो भी इमेजेस है वो यहाँ पे आ सकते हैं। तो मान लीजिए मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ एनवायरनमेंट। ओके, तो यहाँ पे एनवायरनमेंट से रिलेटेड मुझे बहुत सारी इमेजेस मिलेगी। लेट्स से ये इमेज मुझे चाहिए, मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, इंसर्ट इमेज पे क्लिक करूंगा तो ये इमेज उस पर्टिकुलर एरिया में, उस फॉर्म में, उस जगह पे ऐड हो जाएगी, हमारी WordPress में डाउनलोड हो जाएगी। तो लेट इट फिनिश। तो अगर आपको नजर आ रहा है सिंपली यहाँ पर हमने वो इमेज डाली, इसके ऊपर टेक्स्ट दिख रहा है विच इज गुड। लेकिन अगर आप इस इमेज को ऊपर और नीचे लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे इमेज का स्टाइल आ रहा है अबव, तो ये ऊपर चला जाएगा। इसके बाद सेंटर में तो ये सेंटर में आ जाएगा। इसके बाद बैकग्राउंड में तो ये बैकग्राउंड में। तो चलिए बैकग्राउंड के साथ रहने देते हैं। और this is something how the donation form home page will look like. Okay, now ये जो बटन है उसमें आप चेंजेस करना चाहते हैं, कम here, डोनेट नाउ को आप, अ, सेलेक्ट कर सकते हैं। अ, सिंपली डोनेट नाउ जो भी रखना है। सिमिलरली नेक्स्ट जो बटन आएगा उसका नाम होगा कंटिन्यू, तो वो हमने यहाँ पे कंटिन्यू ही रहने दिया है। बटन का जो डोनेट का बटन है वही यहाँ पर है। तो यहाँ पर donation का गोल जो आपको नजर आ रहा है ये वाला एरिया है, यहाँ पे क्या डिस्प्ले करवाना है, कितना अमाउंट रेज्ड हुआ जो आपको दिखाना है, गोल का टाइप तो यहाँ पर दिख रहा है। एंड देन देखो अलग अलग गोल्स है, राइट, नंबर ऑफ डोनेशंस। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बताएगा कितने, आ, हम, हम चाहते हैं कि हज़ार लोग डोनेट करें, या फिर हम चाहते हैं कि लोग इतना अमाउंट रेस करें हम इस donation के थ्रू। तो let's take an example, if I will type here something like okay, one lakh and ten thousand के आसपास हम चाहते हैं donation. ओके, तो ये हमने सेट किया। गोल का प्रोग्रेस ऑल टाइम रखें, जिससे कि ये ऑल टाइम जब भी जैसे जैसे यूजर पे करेगा, जितने donation एक्सेप्ट होते जाएंगे उसका इसका काउंट ऐसे ऐसे बढ़ता जाएगा। तो ये जो सेटिंग है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। मेक श्योर आप इसको सेव कर दें। Clear, let's go to the next step. उसके लिए आपको डोनेट नाउ पे क्लिक करना। अभी आपको नजर आ रहा है यहाँ पर है ये सारे कस्टम फील्ड जो हम देख रहे थे कि अगर किसी को 25 पे करना है, 50 पे करना है, 100 करना है, 250 और 500। लेकिन अगर आप इसमें चेंजेस चाहते हैं कि एग्जैक्टली यही नहीं, इसके अलावा भी एडिशनल फील्ड हो, तो आप अब बिल्ड पे आ सकते हैं और बिल्ड पे आप डिज़ाइन कर सकते हैं यहाँ पर क्या चाहते हैं। तो आप इसको सेलेक्ट करो, जैसे मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, नाउ यहाँ पर आप कस्टमाइज कर पाएंगे और यहाँ पे जो कस्टमाइज करेंगे वो आपके डिज़ाइन में दिखाई देगा। तो एग्जाम्पल के लिए अभी के लिए 10, 25, 50, 100, 250 और 500 ऑलरेडी नोटेड डाउन है, राइट। हम चाहते हैं कि भाई शुरुआत ही हो 100 से, या फिर मान लो कि 10 रखता हूँ, ये, अ, 25 है, मान लो कि इसको मैं 50 कर देता हूँ, सबके आगे एक 0 0 ऐड कर देता हूँ। ओके, तो समथिंग लाइक दिस जो हमने ऐड किया। एक कस्टम अमाउंट जहाँ पे यूजर अपनी मर्जी से अमाउंट डाल सकता है, तो अगर आप उसको इनेबल करना चाहते हैं इनेबल करें, डिसेबल करना चाहते हैं डिसेबल, ऑब्वियसली इसको इनेबल करके रखें, right. Similarly recurring donation, anyways जैसा कि मैंने कहा ये एक प्रीमियम फीचर का प्लान है, तो ये फीचर हमें मिलेगा नहीं, तो ये कस्टमाइजेशन हमने यहाँ से कर दिया, राइट। और इसको आपको सेव ड्राफ्ट पे करना। और रिमेंबर अभी हमने क्या चेंज किया, 1000 कर दिया, 100 को, 250 को, 2500। अभी अगर आप डिजाइन में जाके देखेंगे, अगर मैं सेकंड में स्टेप में जाऊंगा तो आपको वही चेंजेस दिखाई देगा। तो कुछ इस तरीके से आप जो बिल्ड में चेंज करेंगे वो आपको एक्चुअल डिजाइन में दिखाई देगा। Clear, let's go to the next. और ये है हमारा फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और ईमेल एड्रेस। अगर इसमें हमें फ़ोन नंबर ऐड करना है, हम बिल्ड में चले जाएं Let's go, this is the area. आपको इसको सेलेक्ट करना है, प्लस आइकन पे जाना है एंड डोनर फोन नंबर आप इसको सेलेक्ट कर दें। ये फील्ड मैंडेटरी है तो आप रिक्वायर्ड पे क्लिक करें, नहीं है तो ओके। इस तरीके से हमने डिटेल शेयर किया। इसको ऊपर रखना चाहते हैं आप ऊपर रख सकते हैं, देन सेव ड्राफ्ट। अभी हमने मोबाइल नंबर भी ऐड किया। Let's go back in the design की वो रिफ्लेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ। तो चलिए चलते हैं and now you can see यहाँ पर मोबाइल नंबर भी ऐड हो गया। बस यही है इस फॉर्म में जो भी ऑप्शंस आपके प्लान के हिसाब से आपको दिखाई देंगे, you can keep adding those stuff. Now ये जो पेमेंट का पार्ट है, रिमेंबर हम चाहते हैं कि जब भी बंदे पे करें एक टर्म्स और कंडीशन को वो साइन करें, which is the basic rule जब भी आप पेमेंट लेते हैं, ताकि यूजर अवेयर हो कि आप किस लिए पे कर रहे हो, बाद में कोई क्वेश्चन ना करें। तो इवन दो आप जब डिजाइन में जाएंगे तो आपको वो दिखाई नहीं देगा, तो उसको ऐड कैसे करना है, आप यहाँ पे चले जाए वापस से और यहाँ पर इसके प्लस आइकन पे क्लिक करें जो कि हमारा कंटेनर है, और यहाँ पर आकर के हम टाइप करें या तो टर्म्स, तो वो आपको दिख जाएगा, इसको आपको क्लिक करना है, राइट। अभी ये टर्म्स और कंडीशन उसी सेटिंग से आ रहा है, जो भी वहाँ की समरी है वहाँ पे आ रहा है। वो रिमेंबर वो टेक्स्ट था एग्री टू टर्म्स यहाँ पे आ रहा है, तो अगर आप चाहते हैं कि एक्सेप्ट टर्म्स ऐसा दिखाई दे तो वहाँ पे टेक्स्ट चेंज करें, बट ऑब्वियसली हम नहीं चाहते कि ऐसा पूरा समरी यहाँ पर दिखाई दे, तो आप यहाँ पर आकर के इसको अलग से चेंजेस कर सकते हैं। कैसे करना है, जैसे एग्जाम्पल के लिए हमने इसको सेलेक्ट किया ये वाले पार्ट को, और नाउ इसके बाद आप यहाँ पर आ सकते हैं और मेक श्योर इसमें कुछ चेंजेस हम कैसे करेंगे, ये फील्ड के जो ऑप्शंस हैं उसके अंदर ग्लोबल की बजाय आप कस्टमाइज कर दें, और ये जो एरिया है शो टर्म्स इन फॉर्म को आप show term, show terms in link to terms पे क्लिक कर दें, तो उससे ये कुछ ऐसा दिखाई देगा। यहाँ पर कुछ ऐसा टेक्स्ट रहेगा जिस पे लोग क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर उनको चेक बॉक्स दिखाई देगा, और लिंक टेक्स्ट के अंदर शो टर्म्स के अंदर हम यहाँ लिख सकते हैं भाई रीड मोर, ओके, तो जिससे वो बंदा उसको क्लिक करके वहाँ पे जा सकता है। और वो जो यूआरएल जहाँ पर आपका टर्म्स और कंडीशन है, लेट्स टेक एन एग्जांपल, अभी के लिए मैं कुछ भी एक डमी पेज डाल देता हूँ मेरा खुद का वेबसाइट का, या फिर आपने जो भी पेज डिज़ाइन किया है कहीं पर ऑलरेडी पड़ा हुआ है उस पेज को आप यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। Otherwise show terms in modal अगर सेलेक्ट करते हैं, लेट्स सी आपको यहाँ पर क्या दिखाई देता है। तो अलग-अलग ऑप्शंस हैं, आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। अग्री टर्म्स, तो आपको ये नज़र आ रहा है, ये वाली समरी है। तो एनीवेज जो हमने वहाँ पे एंटर किया है वो अगर आपको दिखाना है तो आप make sure show terms in modal select कर दें, तो ये एज इज दिखाई देगा और टर्म्स जो हमारी एग्जिस्टिंग वो यूज होगी, और इसको सेव ड्राफ्ट पे करेंगे, राइट। तो टर्म्स एंड कंडीशन भी ऐड हो गया, ये पेज भी ऐड हो गया, ये पेज भी कस्टमाइज हो गया, तो हमारा डिज़ाइन फुली रेडी है। ये कुछ ऐसा दिखाई देगा। सिंपली आपको इसको पब्लिश करना है। Donation फॉर्म का नाम यहाँ पे कुछ बेसिक सेटिंग अगर आप देखना चाहें तो ये इसका यूआरएल होगा जो आप शेयर कर सकते हैं, पब्लिक में रहेगा ये, दैट मीन्स कि लोग इसको एक्सेस कर पाएंगे। इसके हेडर पे जो भी है, uh, जब भी बंदा अगर, uh, लेगा तो उसको किस तरीके का मैसेज दिखाई देगा, तो थैंक्स फॉर योर Donation ऐसा दिखाई देगा, और यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में ये चीज़ दिखाई देगी, और ईमेल के अंदर ये बेसिक डिटेल वो मैं आपको बताऊंगा कहाँ पे दिखती है, पर ये टेम्पलेट आप कस्टमाइज कर सकते हैं जिस पे हम डिटेल में नहीं जाएंगे। Okay, now let's go and publish this. तो इस तरीके से हमने एक पर्टिकुलर, अ, कैंपेन को सेटअप किया है, और ये कैंपेन अगर आप देखना चाहें open link in new tab, थोड़ा टाइम लगेगा, जो भी अगर आपने जस्ट now पब्लिश किया है तो आई बिलीव मैंने ऐसा नोट डाउन किया है कि एटलीस्ट दो से पाँच मिनट लगता है उसको रिफ्लेक्ट होने में। बट चलिए एक फॉर्म हमने डिजाइन किया, let's quickly design one another form. तो अब की बार आप ऑल फॉर्म्स में जाएंगे तो अभी हमने जो डिजाइन किया वो आपको नजर आ रहा है, और ये फॉर्म किस लिए हमने डिजाइन किया था, that is general environment cause. तो चलिए इसका नाम भी हम चेंज कर सकते हैं। अगर हम एडिट पे जाएं ये जो donation फॉर्म्स हैं, और अगर आप यहाँ पर जाके देखें, लेट्स सी कहाँ से सेटिंग के अंदर, और यहाँ पर दे दें एन एनवायरमेंटल कॉज के लिए। ओके, सिमिलरली हम एक दो और donation कैंपेन बना देते हैं। जैसे कि टेक एन एग्जांपल ऑफ, मैं फटाफट से इसी को कॉपी करता हूँ, डुप्लीकेट करता हूँ, लेकिन अब की बार थोड़ा सा हम चेंजेस करेंगे। जैसे कि ये है डुप्लीकेट ड्राफ्ट वन, इसको हम एडिट करेंगे और अब की बार हम जो कैंपेन डिज़ाइन कर रहे हैं, लेट्स से ये जो कैंपेन है which is more like save animal. Okay, ये हमने कर दिया कि भाई हम एनिमल को सेव करने के इस कॉज से इसको बना रहे हैं। Switch, okay, and then go to build one, और यहाँ पर डिज़ाइन में जाएंगे एंड then अब की बार इसमें हम चेंजेस करेंगे हेडर में जा करके help us to save animal, image में हमें चेंज करना है। लेट्स सी हमारे पास एग्जिस्टिंग इमेज क्या है, ये सारी इमेजेस है, तो let's see I will choose this one and इसी को हम सेलेक्ट कर देते हैं। तो ये हमारा एनिमल के कॉज के लिए बन गया विच इज़ क्लोजली सिमिलर। इसको भी मैं पब्लिश कर देता हूँ, तो ये हमारा सेकंड पार्ट रेडी है। ओके, और सेटिंग में जाएंगे हम सेव एनिमल कॉज, और यहाँ पर एक नया यूआरएल जनरेट हो गया। तो हमने दो कैंपेन बनाए, राइट। लेट्स सी हम एक तीसरा कैंपेन बनाना चाहते हैं which is more like clean water, okay, जिस जो कि हमारा ऑब्जेक्टिव था। तो मैं इसको फिर से एडिट में जाऊँगा, यहाँ पर जाऊँगा एंड टाइप करूँगा क्लीन वाटर। मेक श्योर आप यूआरएल चेंज करते रहे ताकि आपको फ्यूचर में याद रहे। And then update, and then I will go to the design and this time water को हम चूज करेंगे, तो हेडर में जाएंगे, चेंज इमेज पे जाएंगे and let's say this time मैं यहाँ पे ओशन टाइप का कोई इमेज होगा, तो let's use it something like this and I will select it. तो हेल्प अस इन, ओके, सो ये वाला हमने यहाँ पे डिज़ाइन कर दिया जो हमारा कॉज है तीसरा वाला, एंड देन इसको हम अपडेट करेंगे। Okay, let's go back and see कि ये चेंजेस रिफ्लेक्टेड है कि नहीं। ओके, तो जैसे हम इसको करते हैं तो हमने यहाँ पे तीन कैंपेन बनाए, एक वाटर के लिए, एक एनिमल और एक general environmental cause. Let's go back and see, और मेक श्योर ये तीनों के तीनों पब्लिश्ड हो। ओके, और ये जब रिफ्लेक्ट होंगे तो लिटिल बिट टाइम लेंगे, बट फाइनली हमने तीन कैंपेन बनाया, सबका पर्पस सेम ही है कि इतना अमाउंट हमें कलेक्ट करना है। Okay, if you wanted to make changes आप कर सकते हो, but these are the three forms. तो कुछ इस तरीके से हम लोग donation फॉर्म डिजाइन करेंगे which is the main area, क्योंकि यहीं से सब कुछ आएगा, पैसा आएगा, सब कुछ यहीं से आएगा। नाउ जो पार्ट आता है विच इज़ होम पेज का कस्टमाइजेशन। अगर आपको ये होम पेज डिज़ाइन करना है जहां पर आपके कॉजेस और एवरीथिंग आपको डिज़ाइन करना है, आप कैसे करेंगे, तो उसके लिए आप चाहें तो एक पूरा स्क्रैच से नया पेज बना सकते हैं, लेकिन मैं स्क्रैच से नया पेज नहीं बनाऊंगा। लेकिन आप जानना चाहते हैं पूरा स्क्रैच से आपको कैसे पेज डिज़ाइन करना है, आप हमारा ये वाला वीडियो देखिए जहाँ पे मैंने बताया कि एलिमेंटोर की हेल्प से आप कोई भी पेज कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं सिर्फ 40 मिनट के अंदर। तो मेक श्योर उसमें आपको डिटेल लर्निंग है, कैसे एलिमेंटोर को यूज़ करना है, कैसे पेजेस बनाना है, तो आपको वो डिटेल लर्निंग वहां से मिलेगी। बट इस वीडियो के पर्पज से हम एग्जिस्टिंग पेज को कस्टमाइज करेंगे छोटा मोटा, ताकि आपको आइडिया रहे कि कैसे इस फॉर्म को इंटीग्रेट करना है। लेट्स गो। सो उसके लिए आपको जाना है यहाँ पर पेजेस में, क्लिक करना है ऑल पेजेस के आइकन पे। नाउ सी हियर ऑलरेडी एक पेज डिजाइन है यहाँ पर होम पेज, विच इज जो हमारा करंट पेज है। आपको इसको एडिट विथ एलिमेंटर पे क्लिक करना है, तो ये पेज कुछ ऐसा दिखाई देगा।
जो कि हम ऑप्टिमाइज करेंगे या फिर एडिट करेंगे यूजिंग एलिमेंटर। तो यहाँ पर एलिमेंटर का पेज बिल्डर लोड हो रहा है जिससे हम उस पेज को एडिट कर पाएंगे। ओके, इसको स्किप करना है तो ये एलिमेंटर के ही एलिमेंट्स हैं और उससे हम चेंज कर पाएंगे। तो लेट्स सी यहाँ पर हम क्या मैसेज लिखना चाहते हैं, सेविंग एनिमल्स इन 75 ईयर। तो हमने एक एनिमल का थीम डाउनलोड किया था तो अल्टीमेटली वैसा ही डेटा है, बट लेट्स सी हम इसमें चेंजेस करते हैं। लेट सेव, ओके, तो हमने लिखा कि भाई चलो लेट्स सेव एनवायरनमेंट टुगेदर। अगर आप इसका टेक्स्ट है उसको चेंज करना चाहते हैं, आप यहाँ पे टैग चेंज कर दें एच वन से एच टू, या फिर आप स्टाइलिंग के अंदर चले जाएं तो यहाँ पर आपको टाइपोग्राफी के ऑप्शंस दिखाई देते हैं। यहाँ पर आप साइज में चेंजेस कर सकते हैं, कैसा टेक्स्ट का लेंथ दिखना चाहिए, हाइट दिखना चाहिए, तो you can make a changes, right. तो अभी हम एक लाइन के अंदर इसको कर देते हैं। ये हमारा हो गया टाइटल। या फिर इसको थोड़ा और बढ़ाना चाहते हैं, लेट्स गिव अ ट्राई। मैं इसको वापस से सेलेक्ट करता हूँ, टाइपोग्राफी में जाता हूँ and make it little more. Okay, so let's little more bigger, let's save environment together. Okay, इसके बाद आप इसको चेंज करना चाहते हैं, join hands be a hero, तो आप यहाँ पर आकर के इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, let's join us for good cause. Okay, ये हमने सेलेक्ट कर दिया। यहाँ पर इसको चेंजेस करना चाहते हैं या फिर रखना चाहते हैं, इट्स डाउन टू यू। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, डिलीट हो गया। यहाँ पर मुझे कुछ ऐड करना है, मैं यहाँ पर हेडलाइन को लेके आऊँगा या फिर पैराग्राफ, जैसे पैराग्राफ रखना है तो मैं यहाँ पे अगर आप दिखाई देगा आपको यहाँ पर टेक्स्ट के अलग अलग ऑप्शन है, जैसे एग्जांपल के लिए टेक्स्ट एडिटर, तो आप इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें। यहाँ पर आपको एडिटर का ऑप्शन आ गया है। इसके अंदर join us for good cause, more than 1000 people already join their hands with us, ऐसा मैंने एक मैसेज डाला। ओके, देन सी मैं इसको ये चेंज करता हूँ। ओके, देन इसका कलर वलर आपको चेंज करना है, आप स्टाइलिंग के अंदर आ जाएं, इसका कलर जो भी आपको थोड़ा सा ब्राइट रखना है ब्राइट रख सकते हैं, सेट इट टू सेंटर और समवेयर जो भी आपको सही लगता है। अलाइनमेंट आप चेंज कर सकते हैं। टाइपोग्राफी में थोड़ा सा साइज बढ़ाना है, you can make changes like this. Okay, similarly बहुत सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस, वो अगर आपने वीडियो देखा तो आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं ऊपर की तरफ थोड़ा सा स्पेसिंग खाली है, ओके, तो आप इसको सेलेक्ट करें। लेट्स सी कि गैप को हम कैसे फिल करें। तो यहाँ पर स्टाइलिंग है, एडवांस है, एडवांस के अंदर आपको दिख रहा है यहाँ पे पैडिंग है, या फिर आप थोड़ा सा इसको अपर की तरफ स्लाइड कर दें तो ये ऊपर चला जाएगा, नीचे चला जाएगा, तो you can make slight changes. अगर हमें इसमें थोड़ा सा पैडिंग में चेंज करना तो आपको दिख रहा है टॉप की पैडिंग है, राइट की पैडिंग है, बॉटम की पैडिंग है। तो यहाँ पर टॉप में जो पैडिंग है या फिर जो मार्जिन 50 का टॉप में क्रिएटेड, इसको आप जीरो कर दें तो ऑटोमेटिकली वो स्पेस कम हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप बेसिक कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। नाउ आपको ये कंटेनर दिख रहा है, उसके पीछे का इमेज चेंज करना है, आप इस पर सेलेक्ट कर सकते हैं। लेट्स सी कि कहाँ पे क्या इमेज है। तो अभी आपको ये इमेज दिख रही है, इसके बजाय आपको जनरल एनवायरनमेंट की इमेज चाहिए। आप नई इमेज में चेंजेस करना चाहते हैं, कुछ चेंजेस करना चाहते हैं from the back end side और समथिंग, वो आप फ्री इमेज में जाके नई इमेजेस को डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज हमारी एग्जिस्टिंग इमेज को आप यूज़ करना चाहते हैं, लेट्स से ये वाली इमेज, आप इसको सेलेक्ट करें तो बैक एंड में जो इमेज है that will change which is look like this. Okay, तो ये कुछ ऐसी इमेज बदल चुकी है। नाउ अगर हमें पहले वाली रखनी है, आप चूज इमेज पे जाएं, let's see I needed this one only.
या फिर ये वाली मैं इसको सेलेक्ट करूंगा तो बैक एंड की इमेज चेंज हो जाएगी which looks like this. Okay, तो ऐसा कुछ हम चेंज कर पाएंगे। एंड यहाँ पर आके आपको सेव ड्राफ्ट पे करना है ताकि हम इसको सेव नहीं कर रहे। अभी के लिए इस बटन को एज इट इज़ रहने देते हैं हम, या फिर इस बटन पे आप क्लिक करें और यहाँ पे जो डिफॉल्ट है इसके बाद इसका टेक्स्ट है यहाँ पर आप क्लिक कर दें डोनेट नाउ, और इस बटन को हम लिंक कर देंगे। कैसे मैं आपको बताऊंगा कहाँ पे लिंक करना है, but let's see donate now. तो ये हमारा बटन हो गया, इस पर आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली Donation पे चले जाएंगे। Okay, so now let's see I will save this draft. Now ये वाला है, यहाँ पर आप कोई कोट लगाना चाहते हैं या फिर आपके कोर्स को दिखाना चाहते हो तो यहाँ पर एक सेक्शन है विच इज़ इमेज. ओके, और ये इमेज पे आप क्लिक करेंगे तो इस पे आप चूज इमेज पे चले जाएं। मान लीजिए कि हम किसी कॉज के लिए है, राइट, तो यहाँ पर लोगों का क्या कहना है, तो मैं फटाफट से इमेज लगा देता हूँ, या फिर मान लीजिए कि ये वाली इमेज लगाता हूँ, या फिर समथिंग लाइक हेल्पिंग पीपल, जहाँ पे लोग एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, ऐसी कोई इमेज आपको ऐड करनी है, आप वैसी इमेज डाउनलोड कर दें। अभी के लिए मैं जो एग्जिस्टिंग इमेज है उसको यूज़ करता हूँ। तो लेट्स सी हम यहाँ पर यूज़ करेंगे ये वाली, अ, ये वाली। ओके, मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, ये इमेज दिखाई देगी। ये टेक्स्ट की आपको अगर ज़रूरत नहीं है आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। और यहाँ पर why you should join us, कि हम एक लोगों को मैसेज दे रहे हैं कि हमें क्यों, आपको हमें क्यों ज्वाइन करना चाहिए, आप इसको डिलीट कर दें। और यहाँ पर एक कोट है जो कि मैंने गूगल से नॉर्मली कॉपी किया था, तो you simply go through that कि what you do make a difference and you have to decide what kind of difference you want to make. तो ऐसा कोई भी आपको टेक्स्ट वेक्स्ट ऐड करना है, we can go back and just simply इसको अपडेट कर देते हैं। Okay, now you can make a changes with the alignment and everything. आप स्टाइलिंग पे चले जाए, सेंटर पे चले जाए, जैसा भी आपको सही लगता है। You can change the colour, designing, everything. Okay, तो ये हमारा एक पार्ट है जो ऐड हो गया। जॉइन अस, अगर इसमें आपको चेंजेस करना है यू कैन डू दैट। इस एरिया की अगर आपको ज़रूरत नहीं है यू कैन रिमूव इट। आपकी खुद की इमेज लगानी है you can make a changes. It's just a basic customization, मैं इसमें डिटेल में नहीं जाऊंगा। ओके, सिमिलरली ये सारा हमारे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कॉजेस है क्योंकि हम एनवायरनमेंट से रिलेटेड ही बना रहे हैं, तो चलिए ये सब इसको मेंशन कर ही देते हैं। नाउ ये डेटा में आपको चेंजेस करना है, आप हर एक फील्ड को क्लिक करें, आपको यहाँ पे चेंजिंग के ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे कुछ काउंटर बनाए गए हैं, ये लोगों को ऐसा नंबर दिखाएंगे, रैंडम नंबर्स। ओके, तो वो काउंटर का पार्ट है। सिमिलरली यहाँ पर अगर आपको वीडियो ऐड करना है, मान लीजिए कि हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये वीडियो अभी वीमियो पे अपलोड है, जैसे कि अभी यहाँ पे वीमियो का वीडियो अपलोड है, इसकी वजह आपको यूट्यूब से वीडियो अपलोड करना, आप यूट्यूब पे चले जाए, जो भी वीडियो आपको चाहिए उसके लिंक को कॉपी करें, यहाँ पर वापस आ जाए, यहाँ पर इसकी बजाय आप यूट्यूब सेलेक्ट करके उस लिंक को पेस्ट कर, आपको थोड़े टाइम के बाद में वो वीडियो चेंज हो जाएगा और नई स्क्रीन पे वही वीडियो दिखाई देगा जिसका लिंक आपने पेस्ट किया। लाइकवाइज आप ये चेंजेस कर सकते हैं। अभी के लिए मैं सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करता हूँ। तो इस तरीके से हमने कुछ चेंजेस किया इस वाले पेज पे जो कि आपको नजर आ रहा है एग्जैक्टली क्या करना है, कैसे करना है, and this is how our website will look like. Now कुछ और एडिशनल चेंजेस हम यहाँ पर करेंगे, जैसे कि मान लीजिए कि हम कुछ मल्टीपल कॉजेस के लिए काम कर रहे हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आपको यहाँ पर दिख रहा है हम एनिमल को बचाना चाहते हैं, क्लीन वाटर के लिए, फ्री प्लास्टिक के लिए, तो ऐसा अगर आपको डिस्प्ले करना हो तो कैसे करते हैं। तो लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, मैं यहाँ जाऊँगा, प्लस आइकन पे आपको क्लिक करना है तो एक कंटेनर ओपन होगा और यहाँ पर आप ग्रिड व्यू में चले जाएं। हम तीन ऐड करेंगे, हम तीन साइज ले लेते हैं, वन टू एंड थ्री।
अभी हर बॉक्सेस के अंदर हम कुछ नया एडिशन कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए ये कंटेनर ही क्रिएट हो गया, राइट। तो मैं इसको कंटेनर की तरह यहाँ पे बना देता हूँ। नाउ इस कंटेनर के अंदर हम ऐड कर सकते हैं। कैसे? यहाँ पर मैं प्लस पे आइकन पे क्लिक करूँगा। लेट्स सी हम क्या क्या ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले मान लीजिए कि हम यहाँ पर ऐड करते हैं एक हेडिंग, तो मैंने यहाँ पे हेडिंग को ड्रैग एंड ड्रॉप किया और यहाँ पर है मान लीजिए कि नॉर्मल एंड एनवायरनमेंट, ये हमारा एनवायरनमेंट कॉज, ओके। और इसको हम बना लेते हैं एस थ्री, स्टाइल के अंदर चले जाते हैं, which is okay, S three, okay. Now let's go and now इसके नीचे हमें इमेज लगाना है, तो इमेज के लिए आपको फिर से ड्रैग एंड ड्रॉप करना और इसके नीचे ड्रॉप करना है, ओके। और ये एनवायरमेंटल है, आप यहाँ पे चूज इमेज पे चले जाएं और जो भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड ये वाली इमेज हम सेलेक्ट कर देते हैं, that is a select image. इसको आपको सेंटर में अलाइन करना है, आप सेंटर कर दें। इसको अगर आपको बोल्ड करना है, आप कंट्रोल बी कर दें, बोल्ड हो जाएगा। या फिर टाइपोग्राफी में जाकर डिफॉल्ट में जाकर यहाँ पर आप अलग-अलग तरीके के स्टाइल्स को यूज़ कर सकते हो, ओके। सिमिलरली यहाँ पे वेट में जाके आप मेक श्योर यहाँ पे बोल्ड कर दें, जिससे थोड़ा बोल्ड दिखाई देगा, ओके। तो कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पे डिज़ाइन किया और इसके नीचे हमें एक बटन लगाना है डोनेट का, तो हम फिर से इसको क्लिक करेंगे या फिर इस वाले सेक्शन को क्लिक करेंगे या फिर जो भी आपको कंटेनर लगता है यहाँ पर इसको सेलेक्ट करेंगे या फिर ये वाला एरिया पे सेलेक्ट करेंगे, जहाँ पे भी आपको लगता है। बेसिकली हमें इसके नीचे एक बटन ऐड करना है, तो मेक श्योर हम यहाँ पर आएंगे और टाइप करेंगे बटन और ये बटन हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे और इस बटन को हम यहाँ पर टाइप कर देंगे डोनेट नाउ और ये वाला पार्ट हम थोड़ा सेंटर में स्टाइलिंग करके यहाँ पे सेंटर में अलाइन कर देंगे, तो ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, ओके। तो इस तरीके से हमने एनवायरनमेंट कॉज के लिए किया। अभी सिमिलरली इसी को हम कॉपी कर सकते हैं डुप्लीकेट, तो ये कंटेनर यहाँ पे आ गया और इसी कंटेनर को और डुप्लीकेट कर सकते हैं, तो ये कंटेनर यहाँ पे आ गया, राइट। तो हम कुछ नया नहीं कर रहे हैं। और ये हो गया हमारा एनिमल का कॉज और ये हो गया हमारा क्लीन वाटर का कॉज, ओके। नाउ एनिमल के अंदर हम इमेज चेंज करना चाहते हैं, make sure you change the image और जो भी एनिमल की इमेज आपने चूज की है, सेलेक्ट की है, make sure you use it. Let's take an example, मैं इसको यूज़ करता हूँ and then after this one clean water, मैं यहाँ पे जाऊँगा। तो यहाँ पर मैं चलिए अभी के लिए मैं ये वाला इमेज सेलेक्ट कर देता हूँ, clean water. And obviously image का साइज लिटिल डिफरेंट है, इसका साइज अलग है, इसलिए थोड़ा सा वियर्ड दिखेगा, बट मेक श्योर आप इसको प्रॉपर अलाइन करें। तो ऐसे हमारे तीन कॉजेज है, राइट। नाउ अब की बार हमें वो Donation जहाँ पे लेना है उसको होम पेज पे ऐड करना, तो आप प्लस आइकन पे चले जाएं, यहाँ पे प्लस पे जाएं, ग्रिड पे जाएं और हम यहाँ पर चूज करते हैं, let's take an example of two grids और maybe let's say two grids हम चूज करते हैं। तो ये ग्रिड है जहाँ पर हम इमेज ऐड कर पाएंगे और ये वाली ग्रिड है जहाँ पर हम Donation का फॉर्म। इमेज के लिए हमें प्लस आइकन पे क्लिक करना है। लेट्स टेक एन एग्जांपल, मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। इमेज हमें कौन से चूज़ करने हैं, लेट्स से ये वाली इमेज हम लगाना चाहते हैं, मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, ये कुछ ऐसे दिखाई देगी। या फिर let's take an example of having a real image which is this, जो भी हम लगाएंगे। और अब की बात ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पर हम हमारा Donation का फॉर्म ऐड करेंगे। इसके लिए आपको प्लस आइकन पे जाना है, यहाँ पर डालना है शॉर्ट कोड और जैसे शॉर्ट कोड क्लिक करेंगे इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। अब की बार आपको आपके Donation फॉर्म में जाना है, विच आर दिस फॉर्म. तो हर फॉर्म का एक अपना कोड है, इसका ये कोड है, इसका ये कोड है, तो बस ये शॉर्ट कोड आपको कॉपी करना है। तो अभी के लिए मैं इसको कॉपी करूंगा I will go back to the page और अब की बार यहाँ पर पेस्ट करेंगे, आपको नजर आएगा हमारा Donation का फॉर्म यहाँ पर ऐड हो गया है। अब ये थोड़ी इमेज स्लाइटली ऊपर है तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं एंड इसका कस्टमाइजेशन आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं कि आपको इमेज का अलाइनमेंट कितना ऊपर चाहिए, कितना नीचे चाहिए। जस्ट टेक एन एग्जांपल, अगर मैं इसको मिडिल में लेता हूँ या राइट में लेता हूँ या लेफ्ट में लेता हूँ, I can make a changes with that. Otherwise ये जो इमेज के पेंसिल आइकन पे जाऊँगा तो you can set here the margin, such as मैं टॉप पे मार्जिन रख लेता हूँ हंड्रेड के आसपास, तो ये कुछ ऐसा दिखाई देगा इमेज। ओके, सिमिलरली आप इसका साइज में चेंजेस कर सकते हैं, स्टाइलिंग में चेंजेस कर सकते हो, तो I will not go in a detail, but यहाँ पर आपको नजर आ रहा है अगर आप इसको डीलिंग करेंगे तो सिर्फ ये टॉप से थोड़ा नीचे आएगा, not from the other side. Okay, तो थोड़ा इमेज बड़ा दिखाई देगा, तो बस ऐसा। और ये चेंजेस करने के बाद आप पब्लिश पे चले जाएं। अब की बार हमने फॉर्म भी इंटीग्रेट कर दिया है। Now let's see कि हमारा पेज कैसा दिखाई देता है। So if I will go to view page, आपको थोड़ा सा लिटिल डिफरेंट, तो ये हमारा होम पेज है, ये हमारा जो मैसेज है। Okay, I believe the thing has yet not been save, तो हम इसको सेव करेंगे। Let's see कि वो फॉर्म और डिटेल यहाँ पर दिख रही है कि नहीं दिख रही है। ओके, मैं सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करता हूँ। ओके, तो मैं अभी प्रीव्यू चेंजेस पे क्लिक करता हूँ एंड let's see कि पेज कैसा दिखाई देता है। तो आपको नजर आ रहा है ये जो चेंजेस हमने किया, सिमिलरली ये जो कॉजेज है वो दिख रहे हैं, हमारा Donation का ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है, लोग नेविगेट कर पाएंगे, तो that means all done. Okay, similarly इसी पेज पे अगर आप नीचे कुछ एडिशनल फील्ड लगाना चाहते हैं, आपका home address and all that stuff जो कि हमारा कॉन्टैक्ट का पार्ट है, तो आप यहाँ पर जा सकते हैं, ग्रिड में जा सकते हैं, आप यहाँ पर टू ग्रिड्स चूज़ कर सकते हैं, थ्री ग्रिड चूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर हम मैं जाता हूँ आइकन में, तो यहाँ पे आइकन बॉक्स को आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। ये वाला आइकन के अंदर अगर आपको फ़ोन नंबर दिखाना है या फिर फ़ोन लगाना है तो आप फ़ोन सेलेक्ट करें, फ़ोन का नंबर आपको यहाँ पर दिखाई देगा, तो ये हमारा आइकन क्रिएट हो जाएगा। Now you can make changes this something like contact us, और ये वाले के अंदर आप फ़ोन नंबर दे सकते हैं, जैसे कि ये हमारा फ़ोन नंबर। इस आइकन को थोड़ा स्लाइड करना है, आप स्टाइलिंग में चले जाएं या फिर एडवांस में चले जाएं और इसको लेफ्ट कर दें, तो आपको नज़र आएगा कि ये वाला पार्ट थोड़ा लेफ्ट में चला गया। ओके, तो जैसे हमने यहाँ पे ये सेट कर दिया, सिमिलरली आपको एड्रेस सेट करना है, आप फिर से यहाँ पर आइकन पे आ जाएं, आइकन बॉक्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करें। इसको अगर आपको चेक करना है आप मैप डाल सकते हैं, तो आपको ये मैप के पिन पॉइंट दिखाई देंगे, जो भी आपको ऐड करना है तो ऐसा कुछ दिखाई देगा। और इसको आप अपडेट कर सकते हैं लाइक एड्रेस, और यहाँ पर जो भी आपका एड्रेस डाल सकते हैं आप, महाराष्ट्र जो भी है, इंडिया, और जो भी आपका एड्रेस यहाँ पर दिख गया। सिमिलरली हम तीसरे डिटेल में क्या कर सकते हैं, contact address and let's say map, Google map, तो हम इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो यहाँ पर हमारा वो गूगल मैप दिखाई देगा एग्जैक्टली कहाँ पे। इसको आप सेलेक्ट करके थोड़ा सा स्टाइलिंग में चेंज कर सकते हो कि या मिडल में ला सकते हैं, एडवांस में जा करके आप थोड़ा सेंटर में ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। और ये वाला जो एरिया है आपको क्या करना है कि अगर आप मैप पे क्लिक करते हैं, कंटेंट के अंदर जा करके आप खुद का एड्रेस डाल सकते हो। ओके, जैसे मैंने महाराष्ट्र इंडिया ले लिया तो इसने वही एक्सेप्ट कर लिया, और इसकी बजाय आप कोई स्पेसिफिक एड्रेस लिखेंगे तो वो उस पर्टिकुलर एड्रेस को पिन पॉइंट करेंगे। उसके लिए आपका बिजनेस गूगल माई बिजनेस पर रजिस्टर करवा दे, गूगल मैप में रजिस्टर होना चाहिए, और उसका जो भी एग्जैक्टली एड्रेस होगा वो पेस्ट कर दिया तो ऑटोमेटिकली वो मैप में दिखाई देगा। ओके, अभी हम सेव ड्राफ्ट पे करते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने पूरा पेज डिजाइन कर दिया है। Let me save draft. Okay, और ये जो इमेज, एक इमेज है जो क्लियरली विजिबल नहीं हो पा रही है, so let me make this change. और अभी के लिए मैं टेम्परेरी कोई भी इमेज ऐड करता हूँ, same as before one. Let's take an example of this one. यही मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है जस्ट फॉर, क्योंकि वो इमेज का साइज अभी परफेक्टली ऑप्टिमाइज नहीं है। तो अभी हमारी इमेज अलाइंड है, सारा सब कुछ दिख रही है। नाउ सी कि अगर कोई इस Donation के बटन पे क्लिक करे तो यहाँ पर आना चाहिए, that is our objective. और वो आप कैसे कर सकते हैं, तो जब भी आप इस एलिमेंट को क्लिक करते हैं, अगर आप यहाँ एडवांस में जाते हैं, आपको इसको एक नाम देना है, जैसे कि हम मैं इसको नाम दे देता हूँ Donation. तो ये हमारा एक आईडी हो गया इस वाले फॉर्म का। अभी आप Donation के बटन पे क्लिक करें और यहाँ पर जो आपके कंटेंट है, यहाँ लिंक की बजाय आप लिंक के साथ हैश के साथ वो आईडी दे देते हैं Donation. तो जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा यहाँ पर आएगा, इस पर क्लिक करेगा यहाँ पर आएगा। ओके, सिमिलरली इसको मैं जाऊँगा एंड then इसको भी यही काम करूँगा, उसका जो नाम दिया है Donation, यहाँ पर जाऊँगा, इसको भी दूंगा Donation, राइट। और सिंपली यहाँ पर हम कर देते हैं save draft. Now let's see कि ये चेंजेस रिफ्लेक्ट हुआ है कि नहीं। तो जैसे मैं अभी इसको क्लिक करूँगा, now you will find कि यहाँ पर ये ऑप्शन है। जैसे मैं डोनेट पे क्लिक करूँगा यहाँ पे आ गया, इस पर क्लिक करूंगा यहाँ पे आ गया। तो कुछ इस तरीके से आप पर्टिकुलर एलिमेंट को मैप कर पाएंगे बटन के साथ। सिमिलरली इस वाले बटन में चेंज करना है, कोई भी उसको क्लिक करे वहीं पे जाए, तो आप यहाँ पे क्लिक करें, then go to sorry this one and then make sure आप यहाँ पर आकर के वो आईडी पेस्ट कर दें जो भी आपने उस एलिमेंट की दी है। तो कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पे सारे बटन्स को इसी पार्ट के साथ क्लिक किया। आप जो भी चेंजेस करना चाहते हो रेस्ट आप कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से हमने होम पेज को डिज़ाइन किया और ये होम पेज है जो हम डिस्प्ले करवाएंगे हमारी website पे जब भी कोई website पे आएगा। तो अभी के लिए अगर हम website देखें तो website कुछ ऐसे दिखाई दे रही है। ओके, जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ, this is our website how it look like, जहाँ पर वो कोई ऑप्शंस ऑप्शंस नहीं है क्योंकि ये बना बनाया पेज है और हमने एग्जिस्टिंग पेज को अपडेट नहीं किया है, राइट। तो सिमिलरली इस पेज को आप पब्लिश कर सकते हैं। जैसा आप इसको पब्लिश करेंगे, we are expecting कि अगर वही पेज को हमने यहाँ पे होम पेज की तरह यूज़ किया तो वो सब कुछ अभी रिफ्लेक्ट हो रहा है हमारी लाइव website पे। तो आपको नज़र आ रहा है ये सब कुछ हमारी website पे लाइव नज़र आ रहा है। और जो भी आप चेंजेस करना चाहें you can do that. Scroll down, आपको बॉटम के अंदर यही सारी चीज़ें, कॉन्टैक्ट, एड्रेस, मैप सब कुछ दिखाई दे रहा है। Now the point here is कि हमने यहाँ पे एक पेज बनाया था सी ऑल कैंपेन के नाम से, जहाँ पर आप सारे कैंपेन दिखा सकते हो अभी तक आपके जितने भी कैंपेन हैं। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर ऑलरेडी कोड इंस्टॉल है, वो आपके ऑलरेडी कैंपेन को पुल करेगा। वो कोड क्या है, तो आप इसी पेज को एडिट विथ एलिमेंटर पे क्लिक कर सकते हैं या फिर पेजेस में जाके ऑल पेजेस में चले जाएं तो वो जो पेजेस है ऑल कैंपेन के नाम से, ये रहा, ये पेज को यहाँ से भी क्लिक करके आप उसके एडिट विंडो पे जा सकते हैं। तो let's see, ये वाला वो पेज है और अगर आपको जो भी टेक्स्ट इसमें एडिट करना है आप वही एलिमेंटर के प्लगइन की हेल्प से चेंज कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं इसी को यूज़ करूँगा, ये कंटेनर की ज़रूरत नहीं है। तो हमारे ये वाला पेज है और इसका ये वाला टाइटल है। तो यहाँ पर आके आप देख सकते हैं डोनेट टुडे और हमारे तीनों कैंपेन दिख रहे हैं। तो इसके लिए एक शॉर्ट कोड यूज़ हुआ है, क्या है, आप इसको क्लिक करेंगे, ये वाला वो कोड है जो ऑटोमेटिकली आपकी साइट के कैंपेन को पुल करके यहाँ पे लेके आ रहा है। तो आपको कुछ अलग से करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली उसको डिस्प्ले करेगा।
सिमिलरली यही सारी चीज़ें ऑलरेडी इस पेज में कस्टमाइज है ताकि कोई बंदा जाके देखे कि आपकी साइट पे अलग अलग क्या कैंपेन चल रहे हैं तो वो इस पेज पे क्लिक करके जा सकता है और इसको आप फर्दर कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए अगर आपको ये लुक एंड फील पसंद नहीं आ रहा है, मेक श्योर आप डिलीट कर सकते हैं और यहाँ पर आ करके आप प्लस आइकन पे क्लिक करें, यहाँ पर चले जाए, ग्रेड व्यू में चले जाए। हमारे तीन कैंपेन है, तीनों को कॉपी करो और तीनों के शॉर्ट कोड को भी हम पेस्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे जाता हूँ शॉर्ट कोड, ओके, फिर हम जाएंगे हमारे फॉर्म्स के अंदर, which are this one, donation के अंदर ऑल फॉर्म के अंदर जाएंगे और ऑल फॉर्म के अंदर हमें ये तीनों फॉर्म दिखाई दे रहे हैं, तो I will go there, okay, and make sure I will make changes here, okay. तो ये वाला फॉर्म एक डिस्प्ले हो गया यहाँ पर, पहला वाला cause. Let's go back and this is the second one, इसको हम कॉपी करेंगे, यहाँ पर आएंगे और इस वाले में भी हम शॉर्ट कोड को पेस्ट करेंगे। कैसे? एग्जाम्पल के लिए मैं प्लस पे करूँगा, यहाँ पर short code, this one will be dropped here, same ये हमारा सेकंड कैंपेन। अब तीसरे वाले में भी हम वहीं पे शॉर्ट कोड को पेस्ट करेंगे जो हमारा तीसरा शॉर्ट कोड है। I drag and dropped here, now come back and let's copy this और इसके बाद ये वाले सेक्शन पे उसको पेस्ट कर देंगे, ओके, एंड कुछ अप्लाई करेंगे और इस पेज को भी हम पब्लिश कर देंगे जो भी हमारा एग्जिस्टिंग पेज है। तो अब की बार अब सी ऑल कैंपेन पे अगर हम जाके देखते हैं हमारी website का जो ऑलरेडी लाइव पेज ही था ये, तो टेक एन एग्जाम्पल कि मैं इस साइट पे क्लिक करता हूँ एंड now this time अगर सी ऑल कैंपेन पे जाएंगे तो वो उसकी बजाय हमें तीनों कैंपेन दिखाएगा जैसे होम पेज पे चल रहा है। तो it is down to us हमें कैसे कस्टमाइज करना है, कैसे दिखाना है। बट या इनके खुद के शॉर्ट कोड्स रेडीमेड है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज मैन्युअली कॉपी पेस्ट करके भी इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। और इस तरीके से हम जो भी पेजेस बनाते हैं वो यहाँ पर हम ऐड कर सकते हैं। और ये होता है मेन्यू का पार्ट, और वो कैसा डिज़ाइन होता है उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर आना है हमारे अपीयरेंस में, which is this one, okay. और यहाँ पर आपको दिख रहा है मेन्यूज़, आपको मेन्यूज़ पे जाना है, ऑलरेडी मेन्यूज़ डिज़ाइन है यहाँ पर, तो आपको जाना है ये वाला मेन्यू जो कि इन्होंने डिज़ाइन कर रखा है। अगर आपको ये नहीं पसंद है, अगर नया मेन्यू डिज़ाइन करना है तो क्रिएट अ न्यू मेन्यू पे जाना है और यहाँ पर आके इसको नाम देना है कि भाई हम दे रहे हैं प्राइमरी सेव कॉज के नाम से हमने एक नाम दिया और ये हमारा प्राइमरी मेन्यू रहेगा। तो ये हमारी साइट का मेन्यू, इसमें हमें क्या क्या ऐड करना है वो हम ऐड कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने प्राइमरी मेन्यू सेलेक्ट किया, राइट। अब इसमें क्या ऐड करना है तो आप देख सकते हैं होम पेज हम ऐड करने वाले हैं और यहाँ पर हम ऐड करने वाले हैं हमारे अलग-अलग Donation के फॉर्म्स या फिर यूँ कहो कि पेजेस, राइट। तो हम जाएंगे यहाँ पे post, custom, category and pages. तो पेजेस के अंदर donation field, success dashboard, donor, see all campaign का जो हमने पेज बनाया वो भी हम यहाँ पे ऐड करेंगे और let's say about us का पेज। तो ये तीनों के तीनों हम यहाँ पर ऐड करेंगे। तो आपको नजर आ रहा है होम, अबाउट अस और सी ऑल कैंपेन के नाम से मैं सेव मेन्यू पे क्लिक करूंगा। Now let's see कि how it look like. तो home, about us, see all campaign और डोनेट now का बटन ऑलरेडी है। तो ये जो बटन है वो ऑब्वियसली आप कस्टमाइज कर सकते हैं, but now this three options only. अगर आप सी ऑल कैंपेन पे जाएंगे तो वो सारे कैंपेन दिखाई देंगे, अगर आप होम पे जाएंगे तो हमारा ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पेज है वो दिखाई देगा। ओके, और एक और चीज़, कभी-कभी आप अलग पेजेस डिज़ाइन करते हो, जैसे ये तो होम पेज के है, लेकिन आपने अलग से पेज स्क्रैच से डिज़ाइन किया और जब भी आप चाहते हैं कि कोई होम पे क्लिक करे वो पेज दिखाई दे, तो मेक श्योर आप आपके थीम को कस्टमाइज़ करें और थीम के अपीयरेंस में चले जाएँ। तो आप अपीयरेंस में चले जाएँ, कस्टमाइज में चले जाएँ और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा which is home page setting. आप यहाँ पर चले जाएँ और ये जो पेज है जो भी आपने डिज़ाइन किया वो पेज यहाँ पर सेलेक्ट कर दें। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं Donation, अगर मैं सी ऑल कैंपेन को सेलेक्ट करता हूँ तो जब भी कोई होम पे क्लिक करेगा वो सी ऑल कैंपेन वाला पेज दिखाई देगा। आपको बताना होगा कि जब यूज़र होम पे आए या फिर डोमेन को ब्राउज करे तो कौन से पेज पे जाएगा सबसे पहले जो आपकी साइट का होम पेज है। तो अभी के लिए ऑब्वियसली हमने होम को ही डिज़ाइन किया है, इस पेज को नाम दिया है होम, और वही पेज यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। तो अगर आपको कोई कंफ्यूजन है कि ये मेन्यू को कैसे डिज़ाइन करना है, कैटेगरी कैसे बनाना है, तो मैं एक और वीडियो आपको सजेस्ट करूंगा जहां पर आपको पूरा WordPress का मेन्यू कस्टमाइजेशन समझ में आ जाएगा, ताकि पूरी डिटेल में लर्निंग हो। Okay, now let's go and publish it. तो कुछ इस तरीके से हमने ये सारे पेजेस को डिज़ाइन किया। Now let's go back, हमने ये सब कुछ कर दिया। फाइनली हमारा होम पेज भी रेडी है, उसको हमने integrate कर दिया Donation फॉर्म के साथ। अभी बारी है टेस्ट विथ Donation. हम Donation को टेस्ट करेंगे कि क्या सही में ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ओके, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, हमारी साइट को ओपन करूंगा which is this one. Remember आप लोगो वोगो सब थीम कस्टमाइजेशन के थ्रू चेंज कर सकते हैं। कैसे? जैसे कि हमने कहा कस्टमाइज में चले जाएं, आप होम थीम को कस्टमाइज कर रहे हैं, यहाँ पर आपको दिख रहा है ग्लोबल के अंदर चले जाएं, यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शंस हैं। सिमिलरली आपको यहाँ पर दिख रहा है हेडर का बिल्डर, और यहाँ पर आप आकर साइट लोगो को क्लिक करें और ये जो लोगो है इसको आप चेंज कर सकते हैं। आप चेंज लोगो पे चले जाएं, आपका जो भी लोगो है साइट का, लेट्स टेक एन एग्जांपल कि मैं कोई लोगो सेलेक्ट करता हूँ, विच इज़ दिस वन. ये हमारी साइट का लोगो है, मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, इसको क्रॉप करना आपको इस इमेज को, एंड देन अल्टीमेटली ये हमारी साइट का लोगो हो गया। अब इसको आप ऑब्वियसली चेंज कर सकते हैं, लोगो की विड्थ और हाइट जो भी आपने लोगो डिज़ाइन किया, समथिंग लाइक दिस। तो ये आपकी साइट का कुछ ऐसा लोगो डिज़ाइन कर देगा जो भी आपको सही लगता है। ओके ओके सिमिलरली अगर आप इसको रिमूव करना चाहें तो हम इसके लिए अलग से लोगो नहीं रखेंगे। अलग अलग पेजेस के लिए अगर आपको लोगो डिज़ाइन करना है तो मेक श्योर आप ये थीम अस्त्रा थीम कैसे कस्टमाइज करें उसका भी मैं वीडियो दे दूंगा, बट अभी के लिए आप इसको समझ लें कि आप इसको सेलेक्ट करके इसके लोगो की साइज़ को चेंज कर सकते हैं। सिमिलरली ये जो मेन्यू है और ये बटन जो हमने ऐड किया है विच इज़ दिस वन, इसको अगर आपको ऐड करना है तो आप वही डोनेट पे क्लिक कर दें तो ऑटोमेटिकली वो उसी इवेंट के साथ लिंक हो जाएगा, जैसे डोनेट पे क्लिक करेगा वो वहाँ पे चला जाएगा। ओके, तो सिमिलरली कुछ इस तरीके से आप होम पेज पे लोगो और एवरीथिंग डिज़ाइन कर सकते हैं। अभी के लिए इसको हमें लोगो के विड्थ को थोड़ा और कम कर देते हैं, ओके, ताकि वो प्रॉपरली अलाइंड हो जाए। तो it's okay. So now I will make a publish. तो कुछ इस तरीके से हमने इसको डिज़ाइन किया। Let's go back and see कि अभी हमारी website पे क्या दिख रहा है। तो ऐसी साइट दिख रही है, नया लोगो आ चुका है अभी, ये इमेजेस हम चेंज कर चुके हैं। चलिए अभी किसी को Donation देना है तो यहाँ पर आएगा, उसको मैसेज दिखाई देगा, डोनेट नाउ पे क्लिक करेगा, लेट्स से 2500 और लेट्स से कोई देना चाहता है भाई 2550, कस्टम वैल्यू जो कि ऑप्शन नहीं दिख रही है, 15,250। गोल था हमारा जो भी है 11,000 के आसपास, तो लेट्स थोड़ा कम कर देते नहीं तो 5250। कंटिन्यू पे जाना है। यहाँ पर जैसे कीर्तिश है, व्यास है और कुछ नंबर दे देता हूँ। Okay, this one like this. Okay, email ID मैं यहाँ पर दे देता हूँ, जैसे कि Okay and then continue. Okay, तो यहाँ पे वैलिड नंबर देने के बाद आपको कंटिन्यू पे करना और यहाँ पर आपको नजर आ रहा है कि भाई इतना पेमेंट है आप एक बार में पे करने वाले हैं और अभी के लिए हमने donation with test mode open किया था, इसलिए टेस्टिंग का मोड ओपन है। लेकिन जैसे आप स्ट्राइप और वो पेमेंट ऑप्शन ऐड करेंगे तो आपको दिखाई देगा। और वो जो टर्म्स और कंडीशन का पेज यहाँ पर आ रहा है, किसी को रीड करना है वो यहाँ से रीड कर सकता है, बट अभी के लिए इसको क्लिक करेंगे, रीड करना है वो यहाँ पर क्लिक करेगा तो वो जो फॉर्म था जो हमने ऐड किया था वो इसको दिखाई देगा। You will accept donate now, जैसे ही क्लिक करेगा तो ये सारा उसको डोनेट की रिसिप्ट जनरेट हो गई है कि भाई आपने पे किया है, आपने कंप्लीट हो गया है, आपका डोनर ये है। और आप डोनर डैशबोर्ड पे जाके भी देख सकते हैं जो कि यूज़र देख पाएगा। और ये पेज भी हमने क्रिएट किया, बाय डिफॉल्ट क्रिएट हो गया है, तो डोनर का डैशबोर्ड आपको दिखाई देगा। सिंपली सेम ईमेल आईडी से आपको लॉगिन करना है, इस एग्जाम्पल के लिए ये है, तो गो टू डोनर डैशबोर्ड और जो भी ईमेल आईडी है जिसके थ्रू Donation पे किया है तो आपको नजर आ रहा है उस बंदा जब भी उस आईडी से लॉगिन करेगा उसको कुछ ऐसा दिखाई देगा। एक और बेसिक सेटिंग है जो आपको ध्यान रखनी है कि आप जनरल सेटिंग के अंदर चले जाएं, यहाँ पर जनरल के अंदर चले जाएं और make sure anyone can register option को इनेबल कर दें, जिससे कि कोई भी बंदा आपकी साइट पर रजिस्टर कर पाएगा जब भी वो Donation पे करेगा। तो वैसा डोनर का डैशबोर्ड दिखाई देता है और इसको भी आप फर्दर कस्टमाइज़ कर सकते हैं, आपने कितना पेमेंट किया ये भी यहाँ पर दिखाई देगा। तो कुछ इस तरीके के कस्टमाइजेशन ऑप्शंस हैं और कुछ इस तरीके से आप चैरिटी, NGO और Donation के लिए website बना सकते हैं, चाहे वो सिंगल पेज हो, मल्टी पेज हो, जितने भी पेजेस ऐड करना आप कर सकते हैं। But that is the crisp कि आप क्या-क्या कर सकते हैं और कैसे एक साइट को डिजाइन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये जानना चाहते हैं कि ये जो एस्ट्रा की थीम है उसको और कैसे बेहतर तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं विथ एलिमेंटोर, तो मेक श्योर आप इस वाले वीडियो को अभी जाके देख लें।